नहीं नहीं, ये बेईमानी है। वोट चाहिए भर भर के झोली में, ये बेईमानी बिहार के साथ है। मैंने आज भी सदन में कहा कि हमारे हिस्से में सिर्फ धूल, धूप और वर्षा आई। नहीं नहीं, ये बेईमानी है। This is blatant dishonesty. ये बेईमानी बिहार के साथ है, राजद के साथ नहीं है, महागठबंधन के साथ नहीं है। ये बेईमानी बिहार के लोगों के साथ है। वोट चाहिए भर भर के झोली में, वोटिंग स्टेट रहेगा क्या? जब झारखंड का अलग हुआ हमसे, मैंने आज भी सदन में कहा कि हमारे हिस्से में सिर्फ धूल, धूप और वर्षा आई। प्रधानमंत्री जी खुद आप बड़ी बड़ी बातें करते थे। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष, हमारे मुख्यमंत्री थी तभी राबड़ी जी, उन्होंने आंचल फैला के मांगा था अटल जी से, और तब से ये डिमांड रही। अभी नीतीश जी जब तेजस्वी जी ये लोग साथ थे तो बड़ी बड़ी बातें थी नीतीश जी की तरफ से। अभी हमें लगा कि टू ए बी की सरकार है, टू मतलब ए आंध्रा बी बिहार, तो आप हासिल कर पाएंगे। आप तो फेल कर गए भाई नीतीश जी, माफ करिएगा, आप फेल कर चुके हैं। हवाला क्या दिया गया है सरकार की तरफ से कि एनडीसी का। अरे साहब, किसको बरगला रहे हो? एक एग्जीक्यूटिव डिसीजन से बदला जा सकता है। 1966 में सरकारी कर्मचारियों के आरएसएस की गतिविधि में भाग लेने को बैन किया गया था, उठा दिया ना आपने। हुँ? ये तो उससे भी आसान काम है। एक कलम के दस्तखत से आप बदल बदल सकते हो, लेकिन आपकी मंशा नहीं है। आप बिहार को लेबर सप्लाइंग स्टेट का दर्जा देकर के रखना चाहते हैं। आप वो जनसाधारण टाइप ट्रेन देंगे ताकि हम श्रम आपूर्ति करते रहे। धिक्कार है प्रधानमंत्री जी, बिहार के साथ जो ये नाइंसाफी है ना, सदन में हमने कहा, तेजस्वी जी कह चुके हैं, लालू जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा आज, सड़क से लेकर संसद तक बिहार विशेष राज्य का दर्जा लेके रहेगा। नोट कर लीजिए, mark my words, will get it. देखिए, इसके अलावा क्या विकल्प बचता है? कितनी बड़ी बड़ी बातें हो रही थी। मुझे दुख है उनके लोग, आ, मैं देख रहा था एक राज्यसभा सांसद, एक बिहार में मिनिस्टर हैं, वो कह रहे थे कि विशेष राज्य का दर्जा या विशेष पैकेज। ये या का बिजनेस क्या है भाई? या कहां से आ गया? दोनों चाहिए या नहीं, विशेष राज्य का दर्जा और विशेष पैकेज, यह खैरात नहीं है। हिंदुस्तान की तरक्की की कल्पना बिहार के बगैर नहीं हो सकती है। जो इस मुगालते में है उनका वो।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।